साउथ अफ्रीका में क्रिकेट टूर्नामेंट का दूसरा मैच डरबन सुपर जायंट्स और केप टाउन के बीच होगा। यह मैच डरबन के किंग्समीड स्टेडियम में होगा। इन दोनों टीमों के बीच आखिरी मैच एक ही स्टेडियम में खेला गया था। डरबन सुपर जायंट्स ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। केपटाउन ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में एक सौ पैंसठ रन बनाए, लेकिन दूसरी पारी में मी केपटाउन की टीम ने एक सौ उनहत्तर रन बनाए और मैच जीत लिया। मी केपटाउन के दो खिलाड़ियों, क्विंटन डी कॉक और मैथ्यू ब्रिटिशके ने वास्तव में अच्छा खेला और अपनी टीम को जीत दिलाने में मदद की। क्विंटन डी कॉक ने तिरसठ रन और मैथ्यू ब्रिटिशके ने 48 रन बनाए। क्विंटन डी कॉक को उनके शानदार प्रदर्शन के लिए प्लेयर ऑफ द मैच भी चुना गया। कल केपटाउन टीम और डरबन सुपर जायंट्स के बीच क्रिकेट मैच है। हम अभी तक नहीं जानते कि कौन जीतेगा, लेकिन मैच शुरू होने से पहले पता लगाने का एक तरीका है। आप स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और वे आपको मैच शुरू होने से आधे घंटे पहले बताएंगे कि कौन सी टीम जीतने वाली है। सभी मैचों के शुरू होने से पहले उनकी भविष्यवाणी जानने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। तो आइए मैच शुरू होने से पहले उसका विश्लेषण शुरू करें। यह मैच गुरुवार 11 जनवरी को रात 9 बजे अफ्रीका के किंग्समीड स्टेडियम में खेला जाएगा। इस स्टेडियम में अब तक 17 मैच खेले जा चुके हैं। इनमें से आठ खेलों में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती और नौ खेलों में दूसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती। पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम औसतन एक सौ बावन रन बनाती है। इस स्टेडियम में प्राप्त उच्चतम स्कोर छह विकेट खोकर 226 रन है और सभी 10 विकेट खोकर सबसे कम स्कोर तिहत्तर रन है। आइए दोनों टीमों के खिलाड़ियों पर नजर डालें कि कौन बल्लेबाजी और गेंदबाजी में अच्छा है। Ben McDermott डरबन सुपर जायंट्स के लिए खेलना शुरू करेंगे और क्विंटन डी कॉक उनकी मदद करेंगे। मैथ्यू ब्रिटिश के नंबर तीन होंगे, वियान मुल्डर नंबर चार होंगे, हेनरिक क्लासेन नंबर पाँच होंगे, ड्वेन प्रिटोरियस नंबर छह होंगे, डेविड विली नंबर सात होंगे, कीमो पॉल नंबर आठ होंगे, साइमन हार्मर नंबर नौ होंगे, केशव महाराज दसवें नंबर पर होंगे और रीस टॉपले ग्यारहवें नंबर पर होंगे। और Dewald Brevis डरबन सुपर जायंट्स के लिए खेलना शुरू करेंगे और ग्रांट रोलोसेन उनकी मदद करेंगे। वान डेर डुसेन नंबर तीन होंगे, टीम डेविडर नंबर चार होंगे, डेलानो पोटगेटर नंबर पाँच होंगे, जॉर्ज लिंडे नंबर छह होंगे, डाउन जेनसन नंबर सात होंगे, राशिद खान नंबर आठ होंगे, ओडिन स्मिथ नंबर नौ होंगे, ब्यूरॉन हेंड्रिक्स दसवें नंबर पर होंगे और कैगिसो रबाड़ा ग्यारहवें नंबर पर होंगे। दोनों टीमों से बेस्ट खिलाड़ी हो सकते हैं। गेंद को अच्छी तरह से हिट करने वाले कुछ सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी Heinrich Klaasen, Quinton de Kock, van der Dussen और डेवाल्ड ब्रेविस हैं। और कुछ बेहतरीन खिलाड़ी जो अच्छी गेंद फेंकते हैं वे हैं Reece Topley, Dwaine Pretorius, Kagiso Rabada और राशिद खान। आइए देखें कि जब दोनों टीमें एक दूसरे के खिलाफ खेलीं तो उनका प्रदर्शन कैसा रहा। उन्होंने दो गेम खेले हैं और डरबन सुपर जायंट्स ने दोनों में जीत हासिल की है। कृपया हमें कमेंट में बताएं कि आपके अनुसार कौन सी टीम जीतेगी। अब आइए जारी रखें और देखें कि दोनों टीमें अपने हालिया खेलों में कैसा प्रदर्शन कर रही हैं।
इन पांच खेलों में डरबन सुपर जायंट्स ने दो गेम जीते और केप टाउन टीम ने एक गेम जीता। दोनों टीमें अपना हालिया गेम हार गईं। क्या आप जानना चाहते हैं कि कल का मैच कौन सी टीम जीतेगी? खैर, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मैच शुरू होने से आधे घंटे पहले आपको बता सकते हैं। आप उनसे व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं या उनके टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। वे आपको सभी मैचों के शुरू होने से पहले उनके विजेताओं की भविष्यवाणी करते हुए एक रिपोर्ट देंगे। तो यदि आप रुचि रखते हैं तो जल्द ही RAGHAV CRICKET विश्लेषण से जुड़े। हमने इन दोनों क्रिकेट टीमों की जीत की संभावनाओं का विश्लेषण किया है। हमारे विशेषज्ञ का कहना है कि डरबन सुपर जायंट्स के जीतने की संभावना छियासठ परसेंट अधिक है। मी केप टाउन में संभावना कम है, छत्तीस परसेंट संभावना के साथ। इसलिए संभावना है कि डरबन सुपर जायंट्स मैच जीत जाएगी। यदि आपके पास कोई अनुमान है कि कौन सी टीम जीतेगी तो कृपया टिप्पणी करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह आप सबसे पहले हमारे नए वीडियो देख सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि कौन सी टीम जीतती है और कौन सी टीम हारती है। देखने के लिए धन्यवाद और हम आपको अगले वीडियो में देखेंगे।